नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत, आप देख रहे हैं Astro OPD. इसी प्रोग्राम में आपका तहे दिल से स्वागत करती हूं। एक बार फिर से हाजिर हूं आपके सामने। आज जो है मेरा सवाल जो है वो मेरे बचपन का सवाल है, जो आज का शायद ही पूरा एपिसोड बन जाए या उसका एक बड़ा पार्ट बन जाए, क्योंकि मेरे दिमाग में एक सवाल बचपन से है जो मैं आज पूछने वाली हूँ। लेकिन उससे पहले मैं ये बता दूँ कि ये जो नीचे नंबर्स लिखे हुए हैं ये आप ही के लिए हैं, ताकि आप अपॉइंटमेंट लें और मिलने आ सकें इन्हीं नंबर्स पे कॉल करके। जो दूर रहते हैं वो टेलीफोनिक कंसल्टेशन भी ले सकते हैं इन्हीं नंबर्स पे फ़ोन करके। सो गुड लक रिपोर्ट के बारे में बात होनी है, टिप ऑफ द डे के बारे में बात होनी है और साथ में आज मेरे सवाल के बारे में बात होनी है। जब मैं छोटी थी तो आ, मेरी दादी मुझे बोला करती थी, कुछ बोला करती थी, वो मैं सुनील जी को बताऊंगी, आप सुन लीजिएगा। पहले स्वागत करती हूँ, बहुत बहुत स्वागत है सुनील जी।
नमस्ते अमरीत जी, नमस्कार जी।
आ, सुनील जी, आ, छोटे होते मेरी दादी मुझे बोला करती थी कि तू सोने के पाए में पैदा हुई है, ये बच्चा चांदी के पाए में पैदा हुआ है।
हम्म, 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 जी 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 जी।
तो वो पाए क्या था?
<laughs> Very <laughs> very interesting, very interesting.
उपाय तो सुना है, पाए क्या था?
आज आपने रैंडम उठा लिया है।
जी।
आ, बिल्कुल ये ये होते हैं पाई पुनीत जी, ये होते हैं। एक्चुअली बच्चा जब पैदा होता है, आजकल तो लोग इतना ध्यान नहीं देते, लेकिन पाया किस टाइम में बड़ा इंपॉर्टेंट होता था।
हम्म।
और मैं पुराने समय की बात करूं तो पुराने समय में क्या होता था कि जब बच्चा पैदा होता था उसकी कुंडली दिखाई जाती थी और पंडित जी से पूछा जाता था कि ये अब की बात नहीं मैं कर रहा, ये मैं राजा महाराजा के टाइम की भी बात कर रहा हूँ। तब भी शास्त्री जी से पूछा जाता था कि ये बच्चा हमारा कौन से पाए में पैदा हुआ है, क्योंकि उस पाए से डिसाइड होता था कि बच्चे की किस्मत कैसे रहने वाली है। सो चार तरह के पाए कुंडली में होते हैं, सबको देखने नहीं आते। आजकल सॉफ्टवेयर भी है, सॉफ्टवेयर में पता चल जाता है कि ये बच्चा कौन से पाए में पैदा हुआ है, तो वो भी आप तरीका वो भी है एक। लेकिन मैं आप, आपको आज आपको बड़े ईजी वे से समझाने की कोशिश करूंगा कि ये पाए होते हैं क्या। अपनी कुंडली निकालिए, जो जो मैं बोलूँगा वो सुनिए, वो समझिए, वो देखिए आप कौन से पाए में पैदा हुए हैं या आपका बच्चा किस पाए में पैदा हुआ है। नंबर एक, ये जो पाए होते हैं, पाए होते हैं चार तरह के, सोने का पाया, चांदी का पाया, तांबे का पाया और लोहे का पाया। ये जो चार पाए हैं बच्चे इसी में ही पैदा होते हैं। बात करूंगा मैं, क्योंकि एक नक्षत्र पाया होता है, एक राशि पाया होता है, तो हम जिस पाए की बात करेंगे वो रहेगा आपका राशि पाया। अब आपने देखना क्या है अपनी कुंडली में, आपने अपनी कुंडली में देखना है कि आपका चंद्रमा कुंडली के किस भाव में बैठा हुआ है, किस भाव में। मान लीजिए आपका चंद्रमा एक छः ग्यारह में बैठा हुआ है, तो ऐसा बच्चा गोल्ड के, सोने के पाए में पैदा हुआ है। इसका मतलब क्या है मैं वो भी समझाऊंगा आपको। पहले ये जान लीजिए कि ये किस पाए की मैं बात कर रहा हूं, कौन से पाए में आप पैदा हुए हैं। सो एक छः ग्यारह गोल्ड के पाए में, ठीक है। लगन से देखना आपने, लगन से आप अपनी जहां पर ये लगन कुंडली है उससे मैं इसका आपको बताऊंगा कि कैसे हम देखना है। दो पाँच नौ चांदी के पाए में, चंद्रमा आपका दो पाँच नौ में हो तो आप चांदी के पाए में पैदा हुए हैं। उसके बाद तीन सात दस जो है ये है तांबे का पाया, यानी कि आपका चंद्रमा तीसरे भाव में हो, सप्तम भाव में हो, दसम भाव में हो तो आप इसके तांबे के पाए में पैदा हुए हैं। चार आठ बारह हैं तो आप लोहे के पाए में पैदा हुए हैं।
ये चार पाए हैं। चंद्रमा आपका जहां बैठा हुआ है, आप देखिए जो मैंने अभी बोला, जहां बैठा हुआ है वो आप उस पाए में पैदा हुए, आपका बच्चा उस पाए में पैदा हुआ। अब इसका मतलब क्या है, जो सबसे जरूरी बात समझने वाली है, इसका मतलब यह है, जो सोने के पाए में पैदा हुआ, आर्थिक उसका अगर हालात देखें तो बहुत अच्छे रहते हैं, लेकिन शारीरिक हालात बहुत अच्छे नहीं होते। यानी कि पैसा धन तो बहुत होता है, लेकिन उसकी शरीर का जो संरचना होती है, जो शरीर होता है, वो कमज़ोर रहता है। नंबर एक, गोल्ड की वैल्यू मार्केट में देखिए कितनी है, उसका कितना उसकी कदर है गोल्ड की, आपको भी पता है। तो जिस हिसाब से उस गोल्ड की कदर है, उस हिसाब से लोगों के पास, ऐसे वाले लोगों के पास जो गोल्ड के सोने के पाए में पैदा हुए हैं, उनका आर्थिक वैल्यू रहता है, उनके पास आर्थिक संपन्नता बहुत अच्छी होती है। नंबर दो, मैंने बात की चांदी के पाए की। चांदी के पाए जो में जो लोग पैदा पैदा होते हैं, इनके पास आ, सेहत और पैसा दोनों ही भरपूर होते हैं, अच्छे होते हैं। यानी कि सेहत भी अच्छी रहती है और पैसा भी अच्छा रहता है, क्योंकि चांदी की वैल्यू भी मार्केट में बहुत अच्छी है, अच्छी खासी है। पहले समय में जहां सोना चलता था वहां चांदी भी चलती थी। आज भी हमारे कई ऐसे बुजुर्ग बैठे हुए हैं जिनसे हम सुनते हैं कि हमारे पास सोना किलोज के भाव में था, चांदी का तो हिसाब ही नहीं था। 10-10 किलो, 12-12, 15-15 किलो चांदी हमें हमारे पास थी, या इतनी चांदी हमारे पास आमतौर पे रहती थी। घड़े के अंदर चांदी हम लेके आए थे साथ में जब शादी हुई थी हमारी, मैं पुराने समय की बात कर रहा हूँ। तब लोग सोने चांदी अपने बेटियों को देते थे और एज ए आप उसको जैसे मर्जी आशीर्वाद के समझ तौर के समझ लीजिए। लेकिन हमारी जो दादी थी या उनसे भी बुजुर्ग थे, वो क्या कहते थे कि हमारे घर में सोना यहाँ पे हमने दबाया हुआ था, हमारे पास इतना सोना था, क्योंकि पहले अलमीरस तो होती नहीं थी, रखने का कोई साधन तो था नहीं, तो क्या करते थे लोग, घड़े में डालते थे और ज़मीन में गाड़ देते थे। तभी तो लोगों को कई बार धन मिलता है ज़मीन के नीचे से, ये वही धन है। हाँ, हम कहते हैं चमत्कार हो गया, चमत्कार हो गया, चमत्कार कैसे हो गया? वही धन जो पुराने समय में किसी टाइम पे दबाया गया होता है वो वहां से निकलता है, तो हमें लगता है कि सोने की अशरफे मिल गई हैं, सोने का गहने मिले हैं, हम हमारा तो चमत्कार हो गया जी हमारे साथ। और कई लोग तो बिना वजह ही कोई आके कह गया जी आपके घर के नीचे सोना है, तो लोग घर खुदवा देते हैं, निकलता कुछ नहीं है। सो ये वो सोना है जो पुराने समय में लोगों ने दबाया होता है, जो नीचे के नीचे रह गया, लोग चले गए लेकिन वो सोना वहां दबा रह गया। तो उसका वैल्यू कितना था सोने का, आज भी उतना वैल्यू है। आज की आज की डेट में भी सोना कितना महंगा है। सो चांदी भी उसी हिसाब से है, जो चांदी के पाए के अंडर पैदा हुआ है उसका आर्थिक संपन्नता, उसकी सेहत, उसकी जो शारीरिक संपन्नता बहुत अच्छी होती है, वेल ऑफ रहता है ऐसा बच्चा, ऐसा इंसान वेल ऑफ रहता है, पैसे की तंगी ज़्यादा इनको नहीं आती। बात करता हूं तांबे की। कहीं ना कहीं अगर आप सिर्फ तांबे की बात करें तो इनका, क्योंकि तांबे का जो वैल्यू हो वो एक एवरेज वैल्यू है, तांबे का वैल्यू एक एवरेज वैल्यू है। सो ऐसे इंसान के पास सेहत भी एवरेज रहती है, ऐसे इंसान के पास पैसा भी एवरेज रहता है, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम, सेहत भी इनकी एवरेज रहती है, ना बहुत बीमार ना बहुत अच्छे, नॉर्मल चलता रहता है इनका, क्योंकि तांबा भी कहीं ना कहीं एवरेज वैल्यू लेके बैठा हुआ है।
अब बात करते हैं लोहे के पाए की। जो बच्चे लोहे के पाए में पैदा हो, होते हैं, इनका शारीरिक संपन्नता बहुत अच्छी होती है, लेकिन आर्थिक संपन्नता वीक होती है, क्योंकि लोहा है मार्केट में, लोहे का और गोल्ड का और चांदी का वैल्यू अब देखिए किस हिसाब से है, जिस हिसाब से इसका वैल्यू इस हिसाब से बच्चे का जो है वो थ्रू आउट लाइफ उसका सिस्टम रहता है। सो, लोहे के पाए के अंदर जो बच्चे पैदा हुए हैं, जिनका चंद्रमा चार आठ बारह में है, उनको शारीरिक तो उनका बल बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन आर्थिक रूप से कहीं ना कहीं वो तंगी रहती है, कहीं ना कहीं लगता है कि पैसा कम है, कमी है पैसे की। सो, ये पाए थे, आपने अच्छे से समझ लीजिए इसको, अपनी कुंडली निकालिए, किस पाए में पैदा हुए हैं वो देखिए, किस वजह से आपको तंगी आ रही है, आप आज, आज आपको इस चीज़ का समझ लगेगा। नंबर दो, ये नहीं है कि जो मैंने बोल दिया है ये वैसे ही होने वाला है कि आप इसमें पैदा हुए हैं तो आपके पास पैसा नहीं आएगा, सेहत रहेगी। नो, इसमें से कुछ कंडीशंस हैं। जो पहली कंडीशन है वो है चंद्रमा का किसी अच्छे ग्रह के साथ दृष्ट होना। सबसे ज़्यादा जरूरी है जुपिटर के साथ दृष्ट होना। जुपिटर की दृष्टि किसी भी एंगल से अगर चंद्रमा के ऊपर पड़ रही है तो ये एप्लीकेबल नहीं होगा। एप्लीकेबल हो भी जाएगा तो उसको संपन्नता मिलेगी, चाहे वो शारीरिक हो चाहे आर्थिक हो। अगर लोहे के पाए में कोई पैदा हुआ है और उसका जुपिटर के साथ यानी गुरु के साथ चंद्रमा कंजक्ट है या दृष्ट है किसी तरीके से, तो आप मान के चलिए कि आपको वो सब मिलेगा, क्योंकि गज केसरी योग बनता है, खास करके साथ बैठे हों, क्लोजली कंजक्ट हों, डिग्री के लिए बहुत साथ बैठे हों, उस केस में गज केसरी योग बनता है। गज केसरी का योग का मतलब यही है, गज मतलब कि हाथी, केसरी मतलब कि सोना। सो हाथी सोना, सोना मतलब कि आज की डेट में पैसा, और हाथी मतलब कि आज की डेट में आपके वाहन, वाहन पैसा संपत्ति सब होता है। उस केस में ये कंडीशन नलीफाई हो जाती है। किसी मैलेफिक प्लेनेट की इसके ऊपर दृष्टि हो, किसी नेचुरल मैलेफिक की अगर इसके ऊपर दृष्टि हो चंद्रमा के ऊपर, तो आप मान लीजिए वहां पे इसका रिजल्ट ज्यादा बढ़ जाता है, तंगी ज्यादा बढ़ जाती है। लेकिन जुपिटर से दृष्ट हो जाएगा, जुपिटर से यानी कि गुरु के साथ दृष्ट हो जाएगा, तो उस केस में ऐसा इंसान ये वाला फॉर्मूला उस पर नहीं लगेगा, वो हर तरफ से संपन्नता उसको मिलेगी मिलेगी, क्योंकि गुरु और चंद्रमा का कंजंक्शन बहुत अच्छा माना गया है कुंडली में। हाँ, अष्टम भाव में बना बना है या किसी और घर, घर में बना हुआ है, मान लीजिए छठे में बना हुआ है, अष्टम में बना हुआ है या बारहवें में बना हुआ है, वहां पे थोड़ा सा इसका गज केसरी योग कमजोर पड़ता है। वरना केंद्र में हो, एक चार सात और दस में हो तो इसका मजबूती बहुत होती है। और गज केसरी योग कब बनता है? जब कुंडली के अंदर गुरु चंद्रमा क्लोजली कंजक्ट हो या एक, एक दूसरे के सामने 180 डिग्री पे अगर वो सातवीं दृष्टि के साथ अगर वो कंजक्ट हो रहे हैं तो गज केसरी योग का फॉर्मेशन होता है। ये चीज किताबी नॉलेज नहीं है, ये एक प्रैक्टिकल तजुर्बा है जिसके ऊपर मैं आपको बता रहा हूं कि उनके केस में उनको वो हर चीज़ मिलती है, लेटर ऑन मिलती है, क्योंकि एजेस होती हैं, ग्रहों की एजेस होती हैं, उस हिसाब से इंसान को संपन्नता मिलती है। अब ये मत समझिए कि आपका किसी की दृष्टि भी नहीं है आप कुंडली के अंदर चंद्रमा के ऊपर, खास करके जुपिटर की दृष्टि नहीं है तो क्या दिक्कत आएगी। उसमें चंद्रमा की प्लेसमेंट बहुत मैटर कर रही है, बहुत मैटर कर रही है।
अगर नवमांश में चंद्रमा वेल प्लेस्ड है तो भी ये कंडीशन काफी हद तक कम हो जाती है। मान लीजिए आपका चंद्रमा, मैं कहता हूं कि बारहवें भाव में है, आप लोहे के पाए में पैदा हो गए, ठीक है, वही चंद्रमा आपके नवमांश में आके वेल प्लेस्ड होता है, केंद्र में आ जाता है, त्रिकोण में आ जाता है, तो वो भी आप उस कंडीशन से बच जाते हैं। चंद्रमा वहां भी आपका वेल प्लेस्ड ही समझिए आप, क्योंकि वहां पे सर्टन एज के बाद, खास करके चौबीस साल के बाद आपको फायदा मिलेगा मिलेगा और चंद्रमा का बेनिफिट जरूर मिलेगा। चंद्रमा आपका जो लिक्विड कैश है वो है। आर्थिक संपन्नता बहुत ज़्यादा जो देखी जाती है वो शुक्र से देखी जाती है। ह्यूज मनी जो होता है, बहुत सारा पैसा, वो शुक्र से देखा जाता है। जो आपके डेली का ट्रांसैक्शन है जो बहुत तेज़ी से आता है, बहुत तेज़ी से आता है, वो आपका चंद्रमा के अधीन आता है। चंद्रमा के अधीन आपका खाना आता है, फूड आता है। सो जिंदगी भर आपको अच्छा खाना खाने को मिलता है, आपकी पसंद बहुत अच्छी होती है, आप अच्छा खाना खाते हो, आपकी पसंद हाइजीनिक खाना खाने की होती है। इस केस में एक मैं एक चीज़ बताऊँ, अब जिसके कुंडली के अंदर चंद्रमा वेल प्लेस्ड भी नहीं है, चंद्रमा आप लोहे के पाए में पैदा हुए हैं, आप तांबे के पाए में पैदा हुए हैं, चंद्रमा आपका नवमांश में भी पीड़ित है, वहाँ पे भी ठीक नहीं है, तो आपको क्या करना है? फिर आपकी कुछ ड्यूटीज़ हैं चंद्रमा को ठीक करने के लिए। पहली ड्यूटी क्या है? खाना जूठा मत छोड़िए। चंद्रमा फूड है, जो फूड वेस्टेज करेगा वो अपना एक ऋण पैदा कर रहा है जिसको आगे जाके भुगतना ही पड़ेगा। पानी वेस्ट मत कीजिए, वेस्टेज ऑफ वाटर जो रहेगी वो इतनी आपको, आप सोच भी नहीं सकते कि आपका नुकसान का एक बहुत बड़ा रीज़न है वेस्टेज ऑफ वाटर। जितना पानी चाहिए होता है उतना ही पीजिए। कई बार क्या होता है कि हम जा रहे होते हैं, हमें पता होता है कि यहाँ पे पानी का वेस्टेज हो रहा है, तो हम पास से गुजर जाते हैं। मत कीजिए। जहाँ आपको पानी वेस्ट होता है दिखें वहाँ रोकिए, उस टैप को बंद कीजिए। अगर आपके घर में पानी टिप टिप करके गिर भी रहा है वो भी वेस्टेज ऑफ वाटर है, वो तो बहुत बड़ा वास्तु दोष भी है, लेकिन वो नुकसान भी है, उसको भी रोकिए। सो ये चीज़ें चंद्रमा को ठीक करने में बहुत सहायक हैं, बहुत सहायक। आपका चंद्रमा जिस मर्जी कंडीशन में हो, वृश्चिक का हो, पीड़ित हो, छः आठ बारह में हो, तो ये आप अगर आप सेविंग्स करना शुरू करेंगे, अमावस पे स्पेशल डे होता है अमावस का, चंद्रमा जब पोजीशन चेंज, जब चंद्रमा नज़र नहीं आते आपको, तो आप समझ लीजिए उस दिन में आप अगर किसी गरीब इंसान को खाना डोनेट करते हैं तो आपका पेंडिंग कर्मा भी सॉल्व होता है चंद्रमा का। वेस्टेज आप बचाते हैं खाने की, लोगों से वेस्टेज बचाते हैं, पानी का सेविंग करते हैं, पानी सेव करते हैं, तो समझ लीजिए आपका चंद्रमा वेल बिहेव करेगा करेगा। तो ये चीज़ें कुछ जुड़ी हुई थी। पुनीत जी ने तो पूछा था कि पाया कहाँ से शुरू होता है, तो मैंने आपको पाए के साथ साथ चंद्रमा के बहुत कुछ बता दिया कि चंद्रमा से को हमें सेव कैसे करना। मन है, मन की शांति है चंद्रमा। चौथा भाव इसका कारक है चौथे घर का। तो चौथा घर किस चीज़ का? सुख का है। हर तरह का सुख जो है चौथे घर से हम देखते हैं, तो मून वहाँ पे कारक बन जाते हैं। तो जब आपने शुक्र और मून खास करके दोनों, क्योंकि दोनों ही लेविश फूड को भी रिप्रेजेंट करते हैं, सो चंद्रमा आपको अगर ठीक करना है, मन की शांति ठीक करनी है, आप खाना सेव कीजिए, वेस्ट मत कीजिए, वेस्टेज ऑफ वाटर मत कीजिए, पानी का वेस्टेज मत कीजिए, और ख़ास करके आप अपने लिए अपने लिए समय निकालिए और मेडिटेशन ज़रूर किया कीजिए। चंद्रमा आपका उससे बहुत अच्छा होना शुरू हो जाता है।
तो मैंने एक सवाल किया था, लेकिन एक सवाल के बोनस में बहुत सारे जवाब जो है वो मिल गए हैं। और अक्सर ऐसा ही होता है जब इस मंच पे बात होती है तो अक्सर ऐसा ही होता है। गुड लक रिपोर्ट के बारे में अब बात है तो ये है राहुल सिन्हा है, ये एम्स्टर्डम से इनकी मेल जो है वो आई है और सिलेक्ट हुआ है। और ये कह रहे हैं कि नवरात्रों में दान करने से ज़्यादा फल मिलता है क्या, ये पूछ रहे हैं और बोल रहे हैं कि गुड लक रिपोर्ट हो सके तो जल्दी भेज दीजिए।
जी जी, गुड लक रिपोर्ट तो जब आएगी तब आएगी आपकी, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़्यादा रश होता है तो मैं धीरे धीरे निकाल रहा हूँ बना बना के इसको।
जी।
नवरात्रा चल रहे हैं, बहुत पॉजिटिव डेज हैं। दो उपाय करने बड़े ज़रूरी हैं नवरात्रा में। आप डेली माता जी को, क्योंकि आप यूट्यूब के कम्युनिटी सेक्शन में जाएंगे तो उसमें मैंने नवरात्रा के बारे में लिखा है कि कौन सा नवरात्रा किसका है, कौन सा नवरात्रा किसका है, उसमें आपने एक पोस्ट डाली है, वो आप देख लीजिएगा। इंस्टा पे अगर आप नहीं जुड़े हो तो इंस्टा पे जुड़ जाइएगा, वहाँ पे भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वहाँ छोटे छोटे टिप्स, जिसको छोटे छोटे टिप्स चाहिए होते हैं वो इंस्टा पे जाके astroopd करके हमारा एक इंस्टा पेज है, वहाँ पे जाके आप सर्च करिए, वहाँ पे जाके आप फॉलो कीजिए, आपको सारी लुक जो है वो मिलती जाएंगी। लेकिन अगर आपको आ, आ, किसी वजह से इंस्टा आप नहीं यूज़ करते हैं तो यूट्यूब पे के ज़रिए मैं सबको बता दूं कि अनार ज़रूर चढ़ाइए माता जी को। और ये इतना पॉजिटिव माहौल है, पॉजिटिव टाइम है, खुले आकाश में जाके, खास करके सुबह जाके आप खुले जो आकाश की है वो एनर्जी आप अब्जॉर्ब करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ये बड़ी पॉजिटिव एनर्जी है। आकाश की एनर्जी इस टाइम बहुत पॉजिटिव है। सो इस एनर्जी को अब्जॉर्ब कीजिए, अनार चढ़ाइए माता जी को, और जो भोग लगाते हैं वो चढ़ाइए आप माता जी को। कोई भी दिन हो आप इसको रेगुलर कीजिएगा। विश कोई पूरी नहीं हो रही, उससे आपकी ये विश पूरी होनी शुरू हो जाती है।
तो मेरे को लगता है ये भी बहुत अच्छी बात है कि लोग इतनी दूर सात समुंदर पार बैठे हुए हैं, लेकिन वो फिर भी जड़ों से जुड़े हुए हैं।
जी जी
वो दान पुण्य के बारे में तो बात करते करते हैं और साथ में astrology को बेस मान के करते हैं, पूछते हैं।
जी। पुनीत जी, होता क्या है, आउट ऑफ इंडिया की बात करूँ, इंडिया में तो हर जगह दान दक्षिणा आप कर सकते हैं, हर जगह आप दान कर सकते हैं, यहाँ पे आप बेगर्स मिल जाएंगे, सब कुछ मिल जाएगा। फॉरेन में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती हैं, तो फॉरेन में फॉरेन की रेमेडीज़ फॉरेन की तरह ही होती हैं कि किसी को डोनेशन करना है, होमलेस लोग होते हैं उनको आप खाना वगैरह दीजिए, मंदिर में, गुरुद्वारा में, वहाँ पे जाके कुछ ना कुछ डोनेट कीजिए, आप अपना कार्मिक ऋण खत्म कीजिए, आप किसी को पैसे दान कीजिए, किसी की मदद कीजिए। ऐसे तरह के बहुत सारे रेमेडीज़ हैं जो फॉरेन के लिए किए जाते हैं। तो हाँ, लोग जुड़े हुए हैं बाहर बाहर से बहुत ज़्यादा, कोई यूके से है, कोई यूएसए से है, कोई कनाडा से है, कोई लंदन से है, कोई ऑस्ट्रेलिया से है, अलग अलग जगह से लोग जुड़े हुए हैं और नेचुरल सी बात है, जड़ों से जुड़े हुए हैं, astrology को मानते हैं, विश्वास करते हैं। Astrology कोई समझाने वाला या फिर विश्वास दिलाने वाला सब्जेक्ट नहीं है, ये अपने हिसाब से काम करती है, कोई माने या ना माने। मैं कह दूंगा मेरी परछाई नहीं है, मेरे कहने से परछाई जाएगी नहीं कहीं, लेकिन परछाई का कहीं ना कहीं वजूद है, कहीं ना कहीं परछाई है, वो दिखती है। हवा है, हम कहते हैं हवा, हवा क्या है? जुपिटर, हवा।
हवा तो कहीं ना कहीं है, वजूद तो कहीं ना कहीं है। गुरु जो है वो हवा के कारक है, सो कहीं ना कहीं उनका वजूद है। हमारे माने या ना माने से हवा कहीं चली नहीं जाएगी, लेकिन है, दिखती नहीं है लेकिन है। सो ये एनर्जी सारी हैं, ग्रहों की एनर्जीज हैं। बहुत धूप लगती है तो हमारा शरीर जलता है, कहीं ना कहीं सूर्य तो यहाँ तक नहीं उतराए, सूर्य तो हमारे अपनी किरणों से हमें गर्माहट दे रहे हैं। तो जो फीलिंग है, वो फील जो है वो ही आपके ऊपर काम करती है। आपको शरीर को अगर चुभ रही है धूप, इट मीन्स कहीं ना कहीं सूर्य अपना प्रभाव छोड़ रहे हैं, सभी ग्रह अपना प्रभाव छोड़ते हैं। कोई माने या ना माने, ये सब्जेक्ट मनवाने वाला नहीं है, ये तो विश्वास करने वाला सब्जेक्ट है। सो ये बड़ा साइंटिफिक सब्जेक्ट है, इसको समझने के लिए बहुत गहराई चाहिए, बहुत नॉलेज चाहिए, बहुत अंदर तक घुसना पड़ता है, फिर जाके समझ आता है कि वाकई astrology कोई चीज़ है।
और टिप क्या कहती है आज की?
बड़े अच्छे दिन चल रहे हैं, बड़े पॉजिटिव डेज हैं। सो आज का टिप पैसों का टिप है। आपको पैसों की तंगी लग रही है, आपको लग रहा है फाइनेंसेस अटके हुए हैं, फाइनेंसेस नहीं निकल रहे हैं, पैसों की कमी महसूस हो रही है, तो आप क्या करें, किसी शुक्ल पक्ष के शुक्रवार, आजकल शुक्ल पक्ष चल रहा है, किसी शुक्ल पक्ष के शुक्रवार तीन झाड़ू जाके गुप्त तरीके से मंदिर में जाके चढ़ाइए। और नए झाड़ू लेने हैं, बिल्कुल फ्रेश झाड़ू लेने हैं, ले जिस दिन मर्जी आइए, शुक्रवार को जाके शुक्ल पक्ष के मंदिर में जाके चढ़ा के आइए और गुप्त तरीके से जाना, चढ़ा के घर वापस आ जाइए। धीरे धीरे आपको लगेगा कि आर्थिक तंगी जो है वो सॉल्व हो रही है।
तो सब कुछ जो है वो आज के प्रोग्राम में मुकम्मल हो गया, लेकिन एक बात ज़रूर कहेंगे कि जब भी आप ये एपिसोड देखते हैं बताया ज़रूर कीजिए कमेंट्स में कि ये एपिसोड जो है वो आपको कैसा लग रहा है। हाँ, आप ज़रूर ये ज़रूर लिखते हैं, मतलब अप्रिसिएशंस लिखते हैं, कुछ शिकायतें भी होती हैं, हर चीज़ जो है वो आपकी मतलब एक एक नज़र जो है, पास की नज़र इन पे रखी जाती है। तो कनेक्शन, कनेक्ट रखने का ना, एक रिश्ता रखने का ये ज़रिया, कमेंट्स भी जो ज़रिया है वो हो सकते हैं, क्योंकि एक एक कमेंट को पढ़ा जाता है। बाकी जो जो एपिसोड देखते हैं उसको आगे share ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि नॉलेज जब share होती है तो फिर पुण्य जो है वो और भी ज़्यादा लगता है। अपना ध्यान रखिए, धन्यवाद।